ध्यान रखने योग्य बातें केवल महिलाएं ही सुने एक, जो औरते रात को देर से सोती है, उनका शरीर समय से पहले कमजोर हो जाता है दो, जो महिलाएं नाभी में दो बून सरसो का तेल डालती है, उनके बालों की चमक बनी रहती है और चहरे पर ग्लो रहता है तीन, अगर आपके शरीर को बहुत कमजोरी महसूस होती है, तो आप बादाम, किश्मिश और किले को दूद में मिला कर पिया करें इससे शरीर को बहुत ताकत मिलेगी और कमजोरी भी दूर हो जाती है चार, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, तो नीम के पत्तों को पानी में उबाल कर उस पानी से सिर्धूने से बाल गिरने की समस्या खत्म हो जाती है पांच, सुबल की समय ज़्यादा चटपटी चीजे खाने से बचना चाहिए, वरना आपको कई बीमारिया हो सकती है छे, फैरों की तलवे में सरसों की तेल से मालिश करने से आँखों को बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है साथ, दुबले पतले लोगों को खजूर के साथ भूने हुए चने का सेवन जरूर करना चाहिए इससे वजन बहुत तेजी से बढ़ता है और शरीर की कमजोरी दूर होने लगती है आठ, जो लोग चहरे का रंग गोरा करना चाहते हैं वह गुलाब जल और बेकिंग सोडा मिक्स करके चहरे पर लगाएं इससे चहरे की देट स्किन निकल जाती है और रंग गोरा हो जाता है नो, दांग में दर्द होने पर आप गुंगुने पानी में थोड़ी सी हींग मिला कर कुला करने से दांग के दर्द में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है दस, यदि आप रात को हर रोज चावल खाते हैं तो आपको नीन ना आने की समस्या हो सकती है ग्यारा, अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं तो आप बालों पर अदरक का रस लगाया करें इससे बाल जल्दी सफेद नहीं होते हैं बारा, जिन लोगों के बाल सर्दियों में बहुत ज़्यादा जड़ते हैं तो आपको रोजाना सौफ का सेवन जरूर करना चाहिए तेरा, बंद गोभी की सबजी खाने से चेहरे की जुर्यां खत्म होती है चौदह, अगर आपको हिचकी ज़्यादा आ रही है तो आप एक लोग पानी के साथ खा ले इससे आपको हिचकी आना रुप जाती है पंद्रह, अगर आपको अचानक बुखार होता है तो आप मेथी का पानी पिया करें दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत महमत लगती है इसलिए वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूले साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें